अस्सलामों अलेकूम वेलकम बैक टो नास अकेडमी एजुकेशन उमीद है आप लोग सब ठीक होंगे और सेफ होंगे आप बहुत अच्छे होंगे है ना तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग 9th क्लास का महरास्ट बुड का जो हिंदी लोकवर्णी है उसका जो पांच सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबा ले ताकि हम जो भी कोई नए वीडियो अफ्लोड करें आपको नौटिफिकेशन आता रहे है ठीक है और मतलब आपको इस चैनल से हैल्प हो रहा है यानि तो प्लीज कमेंट करके आप हमको बताना जरूर ओके और कोई वीडिया प्लीज उन्हें बताए इस चैनल के बारे में चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप लोग अपने पार्ट के आंगन में आजा ठीक है आगे होंगे उमीदें तो पहला है आकृति पूर्ण कीजिए आकृति पूर्ण कीजिए में उसमें आपको देखिए ऐसे आठ सियंदें करती हैं किताब बाते करती किया बाते करती हैं हमको बताना पहुँआ है ना चना इसली देखिए आमसर्स कृण पे देखिए या अगर आपको इस के झाम उट नहुत लेना तो तो फिर वीडियो को पॉस्कर कर दित हैं बीते जमान borrow की जीत्त की कार की प्यार आपको बता भी दी हूँ ठीक है चले देखते है next question दूसरा है क्रूति पुन की जी क्या है किताबों में किताबों में क्या है तो हमको बताना है ना चार बॉक्स है इन चारो बॉक्स को में फिल करना है चले फिल करते हैं तो देखें किताबों में क्या है की देखें में बता तो पहले कलर चेंज कर लो ताकि गड़ बढ़ना हो रॉकेट का राज है, साइंस की आवाज है, ज्यान की भरमार है और बड़ा संसार है फिक है, यह चारो बोक्स में यही आएगा, आप लोग लिख ले ओक्ेंट, चलिए देखते हैं, नेक्स्ट कोर्षन आपका नेक्स्ट कोर्षन है ना, कल्पना पल्वन से कल्पना पल्वन से है तो क्या है कि गरंथ हमारे गुरू इस विशय के तंदर्प में स्वयमत बताईए तो आपको ये गरंथ जो हमारे गुरू है उनके उपर मतलब कि खुद की विचार बताई क्या है है न तो इसके लिए मैंने आंसर लिए हो टेंशन लेने की कोई ज़रत है मुझे मालूम है कि अगर आप लोग लिखेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा अगर मैं आपको बना हुआ माटेरियल दूंगी तो क्या होगा कि आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा समझने में है ना और आपका टाइम भी बचे होगा और आप दूसरे सब्जेक्ट की तैयारी भी कर सकते हो है ना युकि हम नाइन्थ और टैंथ दोनों बहुत इंपोर्टेंट होते हैं अगर नाइन आपका अच्छा गया तो आपका टैंथ भी अच्छा ही जाएगा हां वह बात बच्चों पर डिपेंड रहती है कि मतलब बच्चे महनत करते हैं कि नहीं क कि कलर में चेंज करना भूल गई हो कलर चेंज कर लूंगी तो अच्छा रहेगा इजी लिए हमको समझेगा क्योंकि कलर मेक्स नहीं होगी हमारे ना हमारे ग्रंत ग्यान का संसार हैं अक्षे भंडार हैं हमारे वेद पुरान उपनिष्ड भगवद गीता महा भारत राम चर लिए लिए dealt fare और तीयों से परीचित कराती है नतिकता सिखाती है अधुनिक युग में देखे तो अनेक महान रहेर honest की आत्मकथाएं भी यूं-क मतलब क्या होता है आज टेक्णोलोजी वला जोग इनने बाहि बहुत प्र तैक्णोलोजी वला और जो महान इंसाने बख्राद में थौमस अडूशन उन्हों मैंने कहीं मर्तबर τ्राइटी फिर उन होते गया नहीं होते लिकिन एक साहर क्वार्श कमयाब हो गए हमें इसамिल मिलते हैं कि कभी γ ragd तो इन पुस्तक उसी परकार लाभनित हो सकते हैं जिस परकार की सम्यपता में कोई शिष है अता यह काना उशित होगा की गरंथ हमारे गुरू है ठीक है एक बार मैं काम करती बोट साफ कर दी तो गंदा दिग रहा ना लाइन-लाइन कर दी तो एक से किना हड़ी है सब अब द बहुत इंपर्डेंट आपको दो मांक्स के लिए पूछता ही है प्रेस्नल रिस्पांस के तो अगर आप इसमें से दो चार लाइन भी लिग दोगे ना तब भी चलता है आपको मांक्स मिल जाहेंगे ठीक है चली देखते हैं नेक्स कोशन आपका नेक्स्ट कोशन बहुत इ अब अश्र बिंदु में क्या बुलाइए कि निर्देश अनुशार काल परिवर्थन कीजिए अब इसका मतलब क्या है चली समझते अब आपको निर्देश लाइन की हम लोग बोलते है ना खब एक की इस तरह होता है उनकी अनुशार है ना लाइन की हिसाब कि हैंना हमको औ की और आपको इंग्लिश में बुला जाता है तरतीब से है ना उससे रखना है तो सबसे पहले वर्तमान काल है वर्तमान काल में पहला क्या है सामान ने बताया है किताबे कुछ कहना चाहती है यह सेंटेंस बताया है ना तो वर्तमान काल के यह पूर्ण जो है इसमें क्या आ इसको पुर्ण विराम कहा जाता है जो वाक्य के अंत मेनी आखिर में लगाया जाता है उसे पुर्ण विराम कहा जाता है हिंदी में ठीक है ऐसे चिनों के बारे में हम अल्रडी वीडियो बना चुके अगर आपने नहीं देखे वीडियो तो प्लीज देख ले जाकर ठीक है य किताबों किताबे कुछ कह रही है ठीक है उसी तरह आपका आएगा भूत काल अब भूत काल में सामानने यही सेंटेंस को हमें सब में बतब दिल करने जाए सब को बदलना इसी तरह ठीक है तो सामानने में क्या आएगा भूत काल में था थे यह आता है ना लेकिन हमें सामानने किताबे कुछ कहना चाहती थी ठीक है उसी तरह पुर्ण में लिखेंगे यहां पर आंसर किताबों ने कुछ कहा था ठीक है उसी तरह अपुर्ण में लिखेंगे लाइनिंग से किताबे कुछ कहना चाहेंगी ठीक है अगर कुछ डाउट होना तुम्हें आपके सामने में सारे लाइन से सारे सेंटेंस लिख देती हूं आप वो देखकर लिखेंगे मैंने समझाने के लिखेंगे समझाइदी ठीक है देखिए आपके स्क्रीन पेना सारों के आंसर लिख दिए सारे बॉक्स के आंसर आपके मिल जाएंगे लिख लीजिए आपको ना ये काल में बहुत काम आएगा ठीक है तो शरी मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफिस टेक है और आप लोगको एक नि आपके लिए पूछे जाते हैं ठीक है यानि हम इसमें को ट्रिक्स दूंगी ताकि आपना बहुत जल्दी लिख लो और जो चीज़ा अपना लिखे हो उसके लिए टाइम बज़ आपका ठीक है एक्जाम के लिए तो इन्शाला जरूर बनाओंगी मस्के लिए वीडियो कैस करो काम कर रहे होंगी मम्मी बिचारी काम करते रहती दिन पर करती ही कि नहीं तो स्रूब कर दिया करो ओके चलिए अल्ला आफीस टेक कियर विलेंगे और हमारे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और शेर आवर वीडियो